ये Website है pgportal.gov.in central government या स्टेट गवर्नमेंट के अंडर जितने भी मिनिस्ट्रीज आती हैं, जितने भी डिपार्टमेंट्स आते हैं, उनमें से मोस्टली डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्रीज के अगेंस्ट अगर आपने शिकायत दर्ज करानी है, कंप्लेन रजिस्टर करानी है, तो इस Website से आप करा सकते हैं। यहाँ से अपनी लैंग्वेज चूज कर सकते हैं। आपकी जो ग्रीवेंस है वो पेंशन से रिलेटेड नहीं है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर ये सिर्फ पेंशन से रिलेटेड है, किसी भी तरीके की पेंशन, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से है, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से है, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे तो एक नई विंडो आपके सामने ओपन होगी। यहाँ से आप अपनी कंप्लेन क्लोज करा सकते हो और यहाँ से भी ये टैब दिया गया है और स्टेटस अगर चेक करना है तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। डिटेल्स दी हैं, अगर आपको पेंशन से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कोई भी प्रॉब्लम है तो यहाँ से आप मेल भी कर सकते हो। कस्टमर केयर नंबर भी आपके सामने दिया गया है। अब अगर आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होती है तो आगे फर्दर रेज कर सकते हो। ये एड्रेस भी दिया है और ये ईमेल आईडी भी दी है। आप अपनी कंप्लेन लॉज कराना चाहते हो पेंशन या किसी और डिपार्टमेंट में किसी भी इश्यू के अगेंस्ट, तो पहले आप फर्स्ट लेवल से स्टार्ट करें। फर्स्ट लेवल पे आप कंप्लेन करेंगे और अगर यहाँ रिजोल्व नहीं होती है, काफ़ी टाइम हो गया है या आप सेटिस्फाइड नहीं है सॉल्यूशन से, तो ही आप हायर लेवल पे जाए, ना कि डायरेक्टली हायर लेवल पे मेल करें। तो ये है सिर्फ पेंशन से रिलेटेड। अब वापस से इसी Website पे मैं आ गई हूँ, pgportal.gov.in पे। कंप्लेन कैसे रजिस्टर करानी है, ग्रीवेंस के नीचे आपने जाना है और लॉज पब्लिक ग्रीवेंसेस। तो अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं, रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, तो पहले आपको यहाँ से रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। इस पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद ये सारी डिटेल्स आपसे पूछी गई हैं, ये सब डिटेल्स आपने इसमें डालनी है। अब एक्स सर्विसमैन अगर आप डिफेंस सर्विसेज से हैं तो येस करेंगे। उसके बाद आपसे डिटेल्स मांगी जाएगी, ये डिटेल्स आप सेव कर देंगे तो आपकी जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी जो आपने यहाँ पे दी है, इस ईमेल आईडी पे एक वेरिफिकेशन के लिए मेल आएगा। वो मेल आपने ओपन करना है, उसमें जो लिंक दिया है उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप अपनी यूजर आईडी भी क्रिएट कर सकते हैं। ये Website ओपन करेंगे, जैसे होम पे मैं जाती हूँ तो फर्स्ट टैब यहाँ पे राइट साइड में साइन इन होगा, then आप साइन इन करेंगे। अगर आप पासवर्ड और ये सब ईमेल आईडी यूजर नेम डालेंगे तो हो सकता है कुछ ना कुछ इश्यू आपके सामने आए, तो सबसे ईजी है आप ओटीपी से लॉगिन कर सकते हैं। तो लॉगिन विद ओटीपी। ओटीपी आपको अपने आप से नहीं आएगा, यहाँ जो गेट ओटीपी का टैब है उस पर क्लिक करना पड़ेगा। अब ये डैशबोर्ड है जहाँ पे अगर आपने पहले कंप्लेन रजिस्टर कराई है तो वो सब भी दिखाई देगा, उसका स्टेटस आपके सामने दिखाई देगा, कब वो आई है, रजिस्ट्रेशन नंबर जिसको डाल के आप स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। तो ये लेफ्ट साइड में आप जाएंगे तो लॉज पब्लिक ग्रीवेंस। अब जो मैंने आपको पेंशन वाला ऑप्शन दिखाया था वो आप यहाँ से भी जा सकते हैं, स्टेटस भी चेक कर सकते हैं अपनी कंप्लेन का। यहाँ से आप लॉज पब्लिक ग्रीवेंस में जाएंगे। अगर आरटीआई मैटर से रिलेटेड है, कोर्ट में ऑलरेडी कोई केस या कोई इश्यू चल रहा है, रिलीजियस मैटर्स को लेके है, धर्म को लेके है, और अगर आपका कोई सुझाव है ना कि शिकायत, तो सुझाव भी एक्सेप्टेड नहीं है। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आपकी कोई सर्विस से रिलेटेड कोई इश्यू है तो भी आप यहाँ पे अपनी ग्रीवेंस लॉस नहीं करा सकते अपनी सर्विस से रिलेटेड इश्यूज को लेके। इसके अलावा किसी और मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट से कोई इश्यू है तो आप यहाँ पे अपनी कंप्लेन लॉस करा सकते हो। देन ये आपने फर्स्ट एक्सेप्ट करना है कि इनमें से कोई भी नहीं है जो मैं कंप्लेन लॉस कराना चाहता हूँ, तो उसके बाद आपने सबमिट करना है। अब आपके सामने डिपार्टमेंट्स आ गए हैं कि किस डिपार्टमेंट के अगेंस्ट आपने कंप्लेन लॉस करानी है। इसके अलावा अगर आपने स्टेट गवर्नमेंट के किसी डिपार्टमेंट के अगेंस्ट करानी है तो यहाँ से आप जाएंगे। अब जैसे एक्सटर्नल अफेयर है, किसी एजेंट ने आपसे पैसे लेके धोखाधड़ी करके कहीं भेज दिया है, या फॉरेन की किसी जेल में आपको हो, आपको कोई हेल्प चाहिए, तो आपके फैमिली मेम्बर भी यहाँ से कंप्लेन या रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस। देखिए बहुत सारे इश्यूज यहाँ पे दिए हैं, इनमें से आपने कोई भी टॉपिक सेलेक्ट कर लेना है। अलॉटमेंट रिलेटेड इशू है मुझे, तो उसके बाद आपने complain against commissioning of new petrol pumps, फिर से सब कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, मिनिस्ट्री या पीएसयू, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट आप कंप्लेन करना चाहते हैं। इसमें सिर्फ पब्लिक सेक्टर की जो कंपनीज हैं वही आएंगी या मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स आएंगे। ये उसके बाद स्टेट, यहाँ से आप स्टेट, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट और उसके बाद एग्जैक्ट जो लोकेशन है पेट्रोल पंप की, और उसके बाद आपकी पूरी कंप्लेन। अब जब कंप्लेन लिखते हैं तो वो लॉजिकल टर्म्स में होनी चाहिए, उसमें numbers, date, issue, exact amount सब कुछ होना चाहिए। उसके बाद जो भी डॉक्यूमेंट्स एज अ प्रूफ आप अटैच कर सकते हैं, चूज फाइल करके करना है। देन नेक्स्ट, अभी एट प्रेजेंट मैं कोई शिकायत या कंप्लेन इसमें रजिस्टर नहीं कराना चाहती, क्योंकि इफ आई गो बैक तो अगेन सेम थिंग कि ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए। देन सबमिट। जैसे एक्सटर्नल अफेयर, बहुत सारे ऐसे चीजें हैं जो कि डेली लाइफ में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। व्यू स्टेटस पे आप जाएंगे तो स्टेटस आपको दिखाई देगा। अब अगर आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होती है तो आपको यहाँ से उस प्रॉब्लम के अगेंस्ट अपील करना है। या तो प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं हुई है, कोई सॉल्यूशन ही नहीं आया है, कोई आपको रिवर्ट नहीं आया है, या फिर जो सॉल्यूशन आया उससे आप सेटिस्फाइड नहीं है, तो आपको नोडल अथॉरिटी फॉर अपील पे जाना है और आपके आपने डिपार्टमेंट देखना है कौन से डिपार्टमेंट के अगेंस्ट आपने कंप्लेन की थी। तो बहुत सारे डिपार्टमेंट्स दिए हैं। इसके बाद आप वन टू थ्री जो भी आपने सर्च करना है, जितने जिस भी डिपार्टमेंट के अगेंस्ट आपने कंप्लेन की थी वो आप सर्च कर सकते हैं। सपोज आपने department of food and public distribution के अगेंस्ट की थी, तो ये नोडल ऑफिसर का नाम है, ये टाइम टू टाइम अपडेट हो सकता है और ये इनकी ईमेल आईडी है। तो बेस्ट पार्ट है कि अगर आप सेटिस्फाई नहीं है तो ईमेल पे आप इसको प्रोसीड करें और दोबारा से इसको आगे एस्केलेट करें, रेज करें। फोन नंबर पे आपकी कंप्लेन रिजॉल्व नहीं होगी। अगर आप बाय पोस्ट भेजना चाहते हैं तो बाय पोस्ट एड्रेस पे भेज सकते हैं। साइन आउट। ये मैंने बताया G O V dot in website के बारे में। अब अगर आपको लगता है कि इन डिपार्टमेंट्स के अगेंस्ट कंप्लेन की, उस कंप्लेन को नोडल ऑफिसर को भी रेज किया, फिर भी आप सेटिस्फाइड नहीं है और आगे आपको इसको रेज करना है, तो ये सॉल्यूशन है डीपीसी। इसकी website के बारे में मैं बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस आप तक हमेशा पहुंचती रहें, इसके लिए वीडियो के नीचे जाएं, यहाँ रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा है, इस पर क्लिक करके घंटी के निशान पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट करें। यहाँ से वीडियो को लाइक करें और यहाँ से दूसरों के साथ शेयर करें।